हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं abhishek agarwal और suggested answers CMA intermediate की सीरीज़ में हम लोग आज ग्रुप 1 का आखिरी सब्जेक्ट Direct Taxation पर वीडियो रिकॉर्ड करने वाले हैं। suggested answers पर बहुत सारे फ्रेंड्स के मैसेजेस आ रहे थे कि डायरेक्ट टैक्स का रिकॉर्ड कीजिए, डायरेक्ट टैक्स का आंसर पहले बताइए। गाइज, बहुत टाइम से मैं इस पर बहुत मेहनत कर रहा हूं और आज फाइनली डायरेक्ट टैक्स का भी सजेस्टेड आंसर रेडी हो चुका है, तो मैं आप लोगों के सामने वीडियो बना रहा हूँ। जिन लोगों ने लॉ, फाइनेंशियल अकाउंटिंग और कॉस्ट अकाउंटिंग का सजेस्टेड आंसर अभी तक नहीं देखा है, लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दे रहा हूँ, आप वहाँ से जाकर देख सकते हैं। और वीडियो के एंड में आप लोगों को मुझे बताना है कि आपके कितने मार्क्स आए। बहुत सारे स्टूडेंट्स बता रहे हैं, बहुत सारे स्टूडेंट्स कमेंट करते हैं, तो मुझे बहुत अच्छा फील होता है। तो चलिए फ्रेंड्स, हम लोग Direct Taxation के साथ स्टार्ट करते हैं। जैसा कि फ्रेंड्स आप लोग देख सकते हैं, आपके स्क्रीन पर Direct Taxation का क्वेश्चन पेपर आ चुका है और मैं पहले ही क्लियर कर देता हूं कि इसमें हम लोग सिर्फ और सिर्फ MCQs पर ही डिस्कशन करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन जो फ्रेंड्स आप लोगों का है, उसमें बोला गया है कि मिस्टर अतुल एक सीनियर सिटीजन है, 63 एज उनकी मेंशन की गई है, रेसिडेंट ऑफ इन इंडिया है और उन्होंने क्या किया है कि अपनी हेल्थ इंश्योरेंस प्रीमियम पेमेंट की है 2,10,000 for rupees 5 years lump sum payment किया है उन्होंने 28 मार्च को, यानी कि प्रीवियस ईयर 1920 में उन्होंने पेमेंट किया है 2,10,000 लमसम में। तो उनको कितना डिडक्शन मिलेगा 80D में? जैसा कि आप लोगों को पता होगा 80D में सीनियर सिटीजन्स को मैक्सिमम डिडक्शन 50,000 तक का अलाउड है, बट यहाँ पे उन्होंने चूंकि लमसम पेमेंट किया इसलिए उनको अपोर्शनड फॉर that period जो होगा अमाउंट वही उनको डिडक्शन मिलेगा, that is 42,000, 2,10,000 divide by 5, तो इसका आंसर हो जाएगा डी 42,000। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का है, बोला गया है Ramesh Tea Limited acquired a motor car for rupees 6,20,000 on 30 August 2018. The company is engaged in manufacture of tea in India. The amount of depreciation allowable on such motor car would be, motor car पे उनको कितना डेप्रिसिएशन मिलेगा? इसका आंसर है 93,000, because the rate of depreciation of for a motor car is 15% while the rate on depreciation for motor lorries, motor buses and motor taxis used for business in running them on hire is 30%। जब आप लोग हायर के लिए यूज करते हो तो उस पर 30% होता है और मोटर कार पे 15% आप लोगों को डिडक्शन मिलेगा, जिसका आंसर आता है 93,000। और क्वेश्चन नंबर 3 में आप लोगों को बोला गया है कि when an individual non resident has total income exceeding rupees 50,000 50 lakhs, the amount of surcharge payable on income tax would be, यहाँ पे आप लोगों का आंसर होगा 10%, because जब 50 लाख से एक्सीड करता है तो 10% होता है। यही इनकम जब आप लोगों के 1 करोड़ से 1 करोड़ से ज़्यादा एक्सीड कर जाती है तो 15% सरचार्ज लगता है। और in case of cooperative society and firms के केस में आप लोगों का 12% होता है। क्वेश्चन नंबर 4 के लिए मैं बहुत ज़्यादा श्योर नहीं हूँ, इसलिए मैंने कोई आंसर नहीं किया है फ्रेंड्स, बट मुझे ऐसा लगता है इसका आंसर 6 लाख रुपीज़ होना चाहिए।
क्वेश्चन नंबर 5 हम लोग देखते हैं। जैसे ही मुझे पता चलेगा 4 का आंसर करेक्ट आंसर मैं आप लोगों को जरूर बताऊंगा। क्वेश्चन नंबर 5 का आंसर जो बोला गया, Manoj a resident employed in ABC limited Indian company has gross annual salary income of ₹20,60,000. The standard deduction available under section 16 subsection 1 would be, इस केस में आंसर होगा 40,000। डिडक्शन ऑफ 40,000 और the salary amount whichever is less. यहाँ पे होता है क्या, डिडक्शन 40,000 मिलता है या फिर सैलरी का अमाउंट जो भी कम होगा वो आप लोगों को डिडक्शन मिलता है। तो आंसर हो जाएगा C 40,000। Question number 6 है शेयर इन अनलिस्टेड कंपनी। यहाँ पे मेंशन किया गया है unlisted companies friends. Share in unlisted companies in order to be treated as long term capital assets should be held for a minimum period of 24 months. इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 7 में बोला गया है Padmaja power company private limited is engaged in generation of distribution of electrical power. It avails deduction under section 80IA. The gross receipt of the company is 89 lakhs. इसका आंसर मैं सिंपली आप लोग को बता देता हूँ, आंसर होगा 30 सितंबर आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर 1 आप लोगों का आंसर होगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 8 में आप लोगों को बोला गया है mister Harivallabh incurred medical expenditure, उन्होंने इनकर्ड किया 1,20,000 का in respect of disease specified in rule 11DD। 11DD में जो स्पेसिफाइड डिजीज है उसमें खर्च किया है फॉर his father, जो कि सीनियर सिटीजन है उनके father, who is wholly dependent on him, और उनके ऊपर ही होली डिपेंडेंट है। The amount eligible for deduction for his gross total income would be, इसका आंसर हो जाएगा 1 लाख because 40,000 और the amount actually paid. यहाँ पे क्या बोला जाता है कि 40,000 या फिर अमाउंट एक्चुअली पेड जो भी लेस होता है सिर्फ और सिर्फ उसको उतना ही डिडक्शन मिलता है अंडर सेक्शन 11DD में। But in case of a senior citizen या फिर सुपर सीनियर सिटीजन, ये आप लोगों का असेसमेंट ईयर 1920 में ही आया है, आप लोगों का ये अमाउंट हो जाएगा 1 लाख तक, या फिर actual amount paid whichever is less, दोनों में से 1 लाख या फिर एक्चुअल अमाउंट पेड जो होगा वो आंसर आप लोगों का करेक्ट होगा। तो यहाँ पर आप लोगों का आंसर हो जाएगा option D 1 lakh. Question number 9 का आंसर आप लोगों का मैं डायरेक्ट आंसर बता देता हूँ। आंसर होगा आप लोगों का 8320 is correct answer, option C is correct answer. उसके बाद क्वेश्चन नंबर 10 में हम लोग जाते हैं, तो 10 का मुझे आंसर श्योर नहीं है, बट मुझे इसमें मैं कुछ बोलना नहीं चाहूँगा। क्वेश्चन नंबर 10 का भी आंसर जैसे ही मुझे पता चलेगा मैं आप लोगों के साथ जरूर शेयर करूंगा। उसके बाद आ जाते हैं मैच the following में आ जाते हैं हम लोग। इसमें पहला जो आप लोगों को बोला गया है threshold limit for TDS deduction on commission brokerage under section 194H। इसका आंसर आप लोग सभी को पता होगा 15,000 होता है 194H में थ्रेशोल्ड लिमिट। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 2 है rate of tax on royalty from registered patent in India. इसका आंसर भी मैक्सिमम आप लोगों को सभी को पता होगा, आंसर is 10%। Answer होगा यहाँ पर 10% because इसमें सेक्शन 115 BBF में बोला गया है कि tax royalty income derived from world wide यहाँ पे मेंशन किया गया था फ्रेंड्स, आप लोग बुक में पढ़ेंगे तो। और patents developed and registered in India is 10% होता है इसका आंसर। उसके बाद थर्ड नंबर आप लोगों को बोला गया rate of tax deduction at source TDS for participating in television channel game show in case of residents, in case of residents इसका आंसर हो जाएगा आप लोगों का 30%, answer is 30%। Number 4, cash donation exceeding this amount is not admissible under section 80G। 80G में आप लोगों का कैश डोनेशन 2000 से ज़्यादा होता है तो वो एडमिसिबल नहीं होगा। उसके बाद taxable amount where enhanced compensation of 36,000 has been received, 36,000 आप लोगों को अगर एनहांस्ड कंपनसेशन मिलता है तो वहां पे आप लोगों का 18,000 टैक्सेबल हो जाता है, because 50% of such income is liable for deduction. Standard deduction 50% के लिए ही आप लोगों को मिलता है उस केस में। इसके बाद हम लोग देखेंगे ट्रू और फॉल्स। ट्रू और फॉल्स में जो आप लोगों का पहला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, उसको हम लोग देखते हैं income from sale of seeds derived from a nursery adjacent to agricultural lands is an agricultural income. True. Agriculture से आप लोगों का कोई भी इनकम अराइज होता है तो वो एग्रीकल्चरल इनकम होगा। ये एक्सप्लेनेशन हम लोग का सेक्शन 2 सबसेक्शन 1A में बोला गया है कि income derive from saplings और seedlings grown in a nursery would be deemed to be agriculture income. Saplings या सीडलिंग्स किसी से भी कोई भी इनकम अगर अराइज होती है तो उसको हम लोग एग्रीकल्चर इनकम ही मानेंगे। नंबर 2 है unabsorbed depreciation can be carried forward for a maximum period of 8 assessment years. ये आंसर आप लोग का फॉल हो जाएगा। इसमें हम लोग एनी नंबर ऑफ ईयर्स तक हम लोग इसको सेट ऑफ कर सकते हैं, but other than salary, salary से हम लोग सेट ऑफ नहीं कर सकते हैं। अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन को किसी भी हेड में हम लोग सेट ऑफ कर सकते हैं इनडिफिनिट पीरियड के लिए, लेकिन सैलरी से सेट ऑफ नहीं होगा ये सिर्फ। उसके बाद नेक्स्ट आप लोगों का cash gift of ₹1 lakh, cash gift of ₹1 lakh received from uncle's son by a resident individual is taxable as income from other sources. इसका आंसर होगा ट्रू। कैश गिफ्ट हम लोग इनकम फ्रॉम 50,000 से ज्यादा होता है तो इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में टैक्सेबल करते हैं उसको। उसके बाद नंबर 4 हो जाता है a firm resident in India having total income of ₹1,46,000 to is eligible to claim deduction under section 80D। Firm को 80D के अंडर में डिडक्शन नहीं मिलेगा, तो इसका आंसर हो जाता है फॉल्स। उसके बाद नंबर 5 हो जाता है, क्वेश्चन है आप लोगों का for adjusting brought forward business losses with current year business income, one of the condition is that such business must be continued during the current year.
इसका आंसर आप लोगों का हो जाएगा फॉल्स। उसके बाद हम लोग देखेंगे फिल इन the blanks, जहां पर मैक्सिमम स्टूडेंट्स रॉन्ग करके आते हैं। बट इस बार आप लोगों का डायरेक्ट टैक्सेशन में specially fill in the blanks बहुत ईजी आया था, मैं बोलूँगा बहुत ईजी पूछा गया था। और गाइज आप लोग I hope कि आप लोग मार्किंग कर रहे होंगे और मुझे कमेंट करके जरूर बताएंगे कि आपके कितने मार्क्स आए हैं। तो हम लोग पहला फिल इन the blanks देखते हैं। इसमें बोला गया है कि a resident Indian age 62 years, 62 years यानी कि सीनियर सिटीजन हो जाता है, who has received interest of rupees 12,000 from savings bank account, 12,000 savings bank account में मिला है उनको, plus 43,000 interest from fixed deposit, bank fixed deposit, fixed deposit पे उनका इंटरेस्ट कितना मिला है 43,000, is eligible to a deduction of कितना अमाउंट 50,000 रुपीज का डिडक्शन इनको मिलेगा from his gross total income. Because आप लोगों को पता होगा 80 TTA में सेविंग्स बैंक अकाउंट का इंटरेस्ट का डिडक्शन मिलता है maximum 10,000, but in case of senior citizens 80 TTA में कोई भी डिडक्शन नहीं मिलता है, 80 TTB में डिडक्शन मिलता है वो भी 50,000 मैक्सिमम। और इसमें इनको सीनियर सिटीजन्स के लिए स्पेशली सेविंग्स इंटरेस्ट 50,000 तक है, या फिर उसमें बैंक फिक्स डिपॉजिट का इंटरेस्ट भी होगा तो भी उनको इंक्लूड करके फिक्स डिपॉजिट प्लस सेविंग्स का इंटरेस्ट इंक्लूड करके 50,000 तक का डिडक्शन अलाउड है। उसके बाद नेक्स्ट हम लोग आते हैं daily allowance received by a member of parliament is exempt. Member of parliament को जो डेली अलाउंस मिलता है वो एग्जेम्प्ट होता है उनके एंड में। An expenditure for which cash payment is made for a sum exceeding rupees 10,000, इसका आंसर आप लोगों का on a single day is allowable as disallowed. 10,000 से अगर आप ज़्यादा पेमेंट करते हो तो वो डिसअलाउड हो जाएगा कैश पेमेंट। उसके बाद नंबर 4 है if a return of income for the assessment year 1920 is not filed within the due date prescribed in section 139(1), such return can be filed on or before assessment year. Assessment year से पहले आप लोगों को फाइल करना है, तो इसका आंसर हो जाएगा आप लोगों का 1 असेसमेंट ईयर। यहाँ पे आप लोगों को AY नहीं लिखना है, असेसमेंट ईयर लिखेंगे तभी आप लोगों को मार्क्स मिलेगा। AY लिखा होगा तो एग्जामिनर आपका मार्क्स काट सकता है। लास्ट क्वेश्चन आप लोगों का, maximum amount of exemption under section 10(10C in respect of compensation received for voluntary retirement is 5 lakh होगा। इसका आंसर हो जाएगा आप लोगों का 5 लाख। होप फ्रेंड्स आप लोग सभी ने मार्किंग की होगी और मुझे जरूर कमेंट करके बताएंगे। मैं आप लोगों के कमेंट का वेट कर रहा हूं फ्रेंड्स। और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, मुझे वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, और बेल आइकन जरूर दबाइएगा फ्रेंड्स। Thank you.